Hello guys, welcome to Aparna's recipe tree. Friends, आज मैं आपके साथ में एक स्वीट डिश शेयर करने जा रही हूँ जो शायद पहले आपने कभी नहीं बनाई। तो आज मैं शेयर करने जा रही हूँ मटर की खीर की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, बनाते हैं मटर की खीर।
है गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं मटर की खीर। और मटर की खीर के लिए हमने लिया है तीन पाव दूध लिया है, जिसे कि हम रिड्यूस करके आधा लीटर कर लेंगे। तो इसे बॉईल होने देते हैं।
और मटर की खीर के लिए हमने लिया है छोटे बाउल से हाफ बाउल लिया है हमने हरे मटर, ये फ्रेश मटर है। तो सबसे पहले हम मटर को लेकर के मिक्सी में दरदरा सा पीस लेंगे। ये मटर को हमने मिक्सी में दरदरा सा पीस लिया है। सबसे पहले हम रखेंगे गैस पर एक कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे हम दो टेबल स्पून घी और हम थोड़े से मिक्स ड्राई फ्रूट लेंगे। ये हमने मिक्स ड्राई फ्रूट लिया है, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। इसको डाल करके इसमें हल्का सा इसे ड्राई फ्रूट्स को भून लेंगे ताकि वो क्रंची हो जाए। अब ये हमारे ड्राई फ्रूट्स अच्छे से भून चुके हैं। अब हम जिस कढ़ाई में हमने ड्राई फ्रूट को भुना था उसी कढ़ाई में घी रखा है, तो उसी में हम डाल देंगे हमारी पीसी हुई मटर और इसे भी तीन से चार मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा एकदम मीडियम फ्लेम पर, क्योंकि जो मटर का कलर है वो चेंज नहीं होना चाहिए, बस हल्का सा मटर सॉफ्ट हो जानी चाहिए। जो हमारी मटर है इसे हमने तीन से चार मिनट तक भून लिया है और ये काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है। मटर भूनने से इसका जो कच्चापन होता है मटर का वो चला जाता है और उसमें एक अलग फ्लेवर आने लग जाता है और मटर हमारी सॉफ्ट भी हो जाती है। तो हमारी मटर भून चुकी है। अब हम मटर में डाल देते हैं हमारा बॉईल किया हुआ दूध। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और लगातार चम्मच चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसमें हम डाल देंगे। जब थोड़ा सा बॉईल आएगा तब उसमें हम चीनी डालेंगे। जो हमारी मटर की खीर है उसमें बॉईल आने लग गया है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ बाउल लेंगे हम चीनी। आप अपने स्वाद के अनुसार चीनी डालिएगा। अगर आप चीनी नहीं डालना चाहती तो आप इसमें कंडेंस मिल्क भी डाल सकती हैं।
ये जो हमारी मटर की खीर है इसे हमने चार से पाँच मिनट तक पका लिया है और ये देखिए इसका टेक्सचर कितना अच्छा आ गया है और काफ़ी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स।
और साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। इसका जो कलर है देखिए अभी से कितना प्यारा लग रहा है। और इसमें हम, वैसे तो इसमें कलर की ज़रूरत नहीं है, वैसे इतना प्यारा कलर लग रहा है, लेकिन इसमें हम और प्यारा बनाते हैं इस कलर को तो इसमें हल्का सा हम दो बूंद डालेंगे। ये डाल रहे हैं हम ग्रीन कलर। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालिए, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकती है। अब देखिए जो हमारी खीर है बन के बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस को कर देते हैं बंद। इसका जो टेक्सचर है और इसका जो कलर है बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो गैस को कर देते हैं बंद और इसे अब हम ठंडा करके सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, तैयार है हमारी यम्मी सी सुपर टेस्टी मटर की खीर। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आप इसे एक बार बनाएँगे तो आप इसे बार बार बनाएँगे। अगली नई रेसिपी के साथ फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, खाते रहिए, खिलाते रहिए।